Stopping potential photo electric effect में क्या होता है? देखो हमारे पास मान लो यहाँ से कोई लाइट रे इस तरीके से आ रही है तो बहुत सारे फोटॉन्स यहाँ पर आकर के इस पर टकरा रहे हैं। हर एक फोटॉन के करस्पॉन्डिंग हमारे पास एक एक इलेक्ट्रॉन यहाँ पर निकल जाएगा। अब इलेक्ट्रॉन निकल गया तो बताओ यहाँ पर क्या होगा? इलेक्ट्रॉन इधर भी जा सकता है, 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 कुछ भी हो सकता है। कुछ इलेक्ट्रॉन होंगे जो यहाँ पर चले जाएंगे, उसके कारण हमारे पास कुछ यहाँ पे करंट, हम इस तरीके से अगर सर्किट क्लोज रहेगा तो हमारे पास कुछ करंट आ जाएगा। कुछ इलेक्ट्रॉन्स मिस हो जाएंगे तो उसके कारण हमारे पास करंट नहीं आ पाएगा, करेक्ट। तो एक चीज़ हमें पहले समझनी है कि अगर मैंने कोई पोटेंशियल यहाँ पे नहीं लगाया, सीधे इसको कनेक्ट कर दिया इस तरीके से, तो उस केस में हमारे पास कुछ इलेक्ट्रॉन्स इधर उधर चले जाते हैं और कुछ इलेक्ट्रॉन यहाँ पर जाकर के हमारे पास करंट को क्रिएट कर देते हैं। अब मैं क्या करना चाहता हूँ, मैं देखना चाहता हूँ मैंने लाइट की इंटेंसिटी में कोई चेंज नहीं किया, यानी फोटोन उतने ही आ रहे हैं। मैंने यहाँ पर इस तरीके से लगा दी एक बैटरी। जैसे ही मैंने यहाँ पर इस तरीके से बैटरी लगाई है, हायर पोटेंशियल हो गया, तो यहाँ पर इस तरीके से इलेक्ट्रिक फील्ड आ जाएगा। अब देखो क्या होगा, उतने ही फोटॉन्स आ रहे थे, उतने ही इलेक्ट्रॉन निकलेंगे। कुछ इलेक्ट्रॉन तो पहले भी सीधे जा रहे थे, वो तो अभी भी सीधे जाएंगे, लेकिन कुछ इलेक्ट्रॉन जो अभी इधर या इधर जा रहे थे, अब क्योंकि इलेक्ट्रिक फील्ड आ चुका है उन पर सब पे इधर फोर्स लगेगा और वो लोग भी यहाँ पर इस तरफ आ जाएंगे। तो ऐसे में हम क्या देखते हैं, अगर हम वोल्टेज बढ़ाते हैं तो हमारा फोटो करंट बढ़ जाता है। ऑलराइट, तो अगर मैं यहाँ पर, अगर ये देखो मेरे पास ये वेरिएबल पोटेंशियल है, अगर मैं पोटेंशियल बढ़ाऊंगा तो पहले मेरे पास देखो ज़ीरो वोल्टेज पे, इस जगह पे मेरे पास वोल्टेज है, यहाँ पे मेरे पास कुछ फोटो करंट था I P इस तरीके से, और जैसे ही मैं वोल्टेज बढ़ाता हूँ मेरे पास थोड़ा सा करंट बढ़ जाएगा। लेकिन क्या मैं वोल्टेज बढ़ाता जाऊँगा तो करंट इनफाइनाइट तक बढ़ता जा सकता है? ऐसा नहीं होगा। देखो नंबर ऑफ फोटॉन्स यहाँ पर जितने निकल रहे थे उतने ही इलेक्ट्रॉन थे, कुछ लॉस हो जा रहे थे, अब वो लोग भी इधर आ रहे हैं। तो एक टाइम ऐसा आएगा पोटेंशियल बढ़ाते जाओ, फिर सारे के सारे इलेक्ट्रॉन हम बोल सकते हैं सारे के सारे यहाँ पर आ रहे थे। उसके बाद आप पोटेंशियल कितना भी बढ़ाते जाओ, जितने इलेक्ट्रॉन यहाँ से इजेक्ट होंगे उतने ही तो यहाँ तक पहुँचेंगे। तो इसलिए हमारे पास एक सैचुरेशन आ जाता है। तो हम यहाँ पर ऐसे देखते हैं ये ग्राफ आगे जाके इस तरीके से सैचुरेट हो जाता है। ठीक, अब मैं एक काम करना चाहता हूँ, मैं यहाँ पर पोटेंशियल उल्टे डायरेक्शन में बढ़ाता हूँ। नेगेटिव वैल्यू में क्या चीज़ मुझे देखने को मिलेगी? देखो यहाँ से फोटोन जो कारण जो इलेक्ट्रॉन निकला है उसकी कुछ काइनेटिक एनर्जी है। अब यहाँ पर मैं इस तरीके से पोटेंशियल सेट कर दूँ, है ना, कि यहाँ पर इस तरीके से इलेक्ट्रिक फील्ड आ गया, तो यहाँ से वो वेलोसिटी लेकर इलेक्ट्रॉन इधर जा भी रहा होगा तो उस पर फोर्स लगेगा उल्टे डायरेक्शन में और उसका एक्सेलरेशन भी इधर होगा, और फिर वो यहाँ तक पहुँच ही नहीं पाएगा, पहले ही मुड़ के वापस इधर आ जाएगा, कुछ भी उसके साथ हो जाएगा। ऐसे केस में हमारे पास करंट की वैल्यू ज़ीरो हो जाएगी। तो पोटेंशियल धीरे धीरे मैं नेगेटिव में बढ़ाऊंगा तो कोई ना कोई एक वैल्यू आएगी जहाँ पर जाकर के मैं बोलूँगा ओके इसके बाद मुझे करंट देखने को नहीं मिल रहा है, करंट की वैल्यू ज़ीरो हो गई है, और इसीलिए वो एक स्पेशल पोटेंशियल कहलाता है। उसको हम बोलते हैं it is stopping potential, उसको हम we not से डिनोट करते हैं, it is stopping potential.
अब देखो इसमें किस तरीके के सवाल पूछे जाएंगे। मान लो हमें बोल दिया कि यहाँ पर intensity of light I one ये है, अगर मैं सेम एनर्जी की ही लाइट आए, मतलब सेम फ्रीक्वेंसी की लाइट आ रही है, मैंने उसकी इंटेंसिटी बढ़ा दी, ऐसे केस में क्या होगा, हमारे पास यहाँ पर नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन जो इजेक्ट हो रहे थे वो ज़्यादा हो जाएंगे। सारे के सारे इलेक्ट्रॉन इधर कब पहुँचते, जब हम पोटेंशियल आगे बढ़ाते हैं। बेसिकली हमें जो सैचुरेशन करंट देखने को मिलता है वो अब बढ़ जाएगा क्योंकि नंबर ऑफ फोटॉन्स ज़्यादा थे। तो हमारे पास यहाँ पर इस तरीके से कुछ वैल्यू आएगी, ये है आई टू। मैं लिखता हूँ यहाँ पे आई टू की वैल्यू ज़्यादा थी I one से, इसलिए हमें ऐसा देखने को मिला। तो यहाँ पर आपको फिर कुछ ग्राफ इस तरीके का देखने का मिलता है। और अगर हम बात करें stopping potential की, देखो हर एक फोटॉन की एनर्जी अभी भी उतनी है, तो काइनेटिक एनर्जी मैक्सिमम जो यहाँ से निकल सकती है इलेक्ट्रॉन की वो भी उतनी ही थी। उसको रोकने के लिए हमें जो वोल्टेज लगाना था वो भी उतना ही होगा। तो हमारे पास stopping potential की वैल्यू अभी भी उतनी ही रहने वाली है। इस तरीके से stopping potential चेंज नहीं होगा, ठीक है। इसकी इक्वेशन भी हम लिख लेते हैं। हमारे पास, आ, हमारे पास इक्वेशन होती है E is equal to phi plus K max. तो हमारे पास काइनेटिक एनर्जी जो मैक्सिमम है वो पूरी की पूरी काइनेटिक एनर्जी का लॉस हो जाए, यहाँ से यहाँ तक हमें इतना पोटेंशियल ड्रॉप लगाना होता है। अच्छा, अगर मेरे पास चार्ज की वैल्यू है कितनी है, चार्ज की वैल्यू है Q, और मेरे पास पोटेंशियल डिफरेंस है V का, तो अगर उसको एक्सेलरेट किया जाए इस पोटेंशियल डिफरेंस के अलोंग तो उसकी काइनेटिक एनर्जी में चेंज कितना आता है, Q times V के बराबर। हमारे केस में यहाँ पर पार्टिकल क्या है, इलेक्ट्रॉन। इलेक्ट्रॉन को मल्टीप्लाई कर दो आप, कौन सा पोटेंशियल ड्रॉप लगाया हमने, we not का। हमारे पास के मैक्स जो मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी थी, अगर उस पूरी काइनेटिक एनर्जी को हमें एब्जॉर्ब कर लेना है तो उसकी वैल्यू आती है E times V naught. E यहाँ पर चार्ज है ना, this is charge, और ये है हमारे पास stopping potential. बहुत ही सिंपल सा हमारे पास we not की जो वैल्यू आ जाती है वो आ जाती है के मैक्स अपॉन ई, या फिर के मैक्स को आप क्या लिख सकते हो, के मैक्स को आप लिख सकते हो E minus phi upon E. इस तरीके से आप चीज़ें देख सकते हो। इसका एक फटाक से एग्जांपल ले लेते हैं। अगर हमारे पास फोटॉन की जो एनर्जी है, लेट से वो वैल्यू है सात इलेक्ट्रॉन वोल्ट, वर्क फंक्शन की वैल्यू है मान लो चार इलेक्ट्रॉन वोल्ट, तो ऐसे केस में हमारे पास stopping potential कितना आ जाएगा। इस केस में मैं क्या करूँगा, फटाक से मैं लिखूंगा seven is equal to four plus K max. K max की वैल्यू कितनी आ जाती है, के मैक्स की वैल्यू यहाँ से देखने को मिलती है मुझे थ्री इलेक्ट्रॉन वोल्ट। ये सब इलेक्ट्रॉन वोल्ट था, ये भी इलेक्ट्रॉन वोल्ट था। और राइट, के मैक्स की वैल्यू आ गई थ्री इलेक्ट्रॉन वोल्ट। तो यहाँ से मैं stopping potential कैसे पता कर सकता हूँ, V naught is equal to K max upon E. K max की वैल्यू है थ्री इलेक्ट्रॉन वोल्ट, नीचे है ई, यहाँ से ये कट जाएगा, इसकी वैल्यू जाती है थ्री वोल्ट। ये आ जाता है हमारे पास stopping potential. इस तरीके से आप क्वेश्चंस बहुत ही सिंपल हैं, खाली आपको ये जो हमारी इक्वेशन है यही तो पता होनी चाहिए। के मैक्स को ही आपको ई we not से इक्वेट करना होता है।
stopping potential में मान लो हमारे पास दो ग्राफ दिए हुए हैं इस तरीके से, एक ग्राफ है ये वाला, ये वैल्यू आती है वी वन, दूसरा ग्राफ मेरे पास है इस तरीके से, आ, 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 ये, ये वैल्यू है वी टू. अब आपको लाइट जो आ रही थी है ना, हमारे पास एक वन लाइट थी, दूसरी टू लाइट है, इन दोनों के बीच में आप क्या कंक्लूजन निकाल सकते हो? देखो इसको समझते हैं। पहली चीज़ हमारे पास यहाँ पे पहले ये तो हाँ I P होता है, इस तरफ हमारे पास वी होता है। अगर मैं बहुत ज़्यादा वोल्टेज बढ़ा देता हूँ तो भी मेरे पास सैचुरेशन करंट की वैल्यू सेम आ रही है। सैचुरेशन करंट की वैल्यू सेम आ रही है, इसका मतलब नंबर ऑफ फोटॉन्स जितने आ रहे थे इंसिडेंट थे वो वाली वैल्यू सेम रही होगी ना, क्योंकि saturation current, saturation current is equal to same, इससे मुझे पता चल जाता है number of photon is equal to same. फिर दूसरी चीज़ मैं क्या देखता हूँ, दोनों के लिए stopping potential की वैल्यू अलग अलग आ रही है, तो ऐसा क्यों होगा? देखो भाई stopping potential का काम क्या होता है, जो इलेक्ट्रॉन वहाँ से निकला है उसको स्टॉप करना। एक में stopping potential की मैग्नीट्यूड ज़्यादा है, दूसरे में कम है, तो जिसमें stopping potential ज़्यादा आ रहा है यानी कि उसको ज़्यादा मेहनत करनी पड़ी होगी इलेक्ट्रॉन को रोकने के लिए, यानी कि इसमें इलेक्ट्रॉन के पास ज़्यादा काइनेटिक एनर्जी रही होगी। V two is more than V one, इसका मतलब हमें पता चल जाता है kinetic energy two will be more than K one, मैं इस तरीके से लिख सकता हूँ। और काइनेटिक एनर्जी क्या होती है? काइनेटिक एनर्जी होती है हमारे पास फोटॉन की energy minus work function E two more than E one minus phi, इस तरीके से हम लिख सकते हैं। और क्योंकि सेम ही मेटल था तो मेरे पास फाई से फाई कट जाता है, मैं बोल दूंगा यहाँ पर E two is more than E one लिख सकता हूँ। और एनर्जी क्या होती है हमारे पास, होती है H nu two minus sorry H nu two more than H nu one. यहाँ एच से एच कट जाएगा, मैं बोल सकता हूँ यहाँ पर nu two will be more than nu one. इस तरीके से हम कंक्लूजन्स कुछ निकाल सकते हैं, तो आपको यही चीज़ें समझनी होती है। stopping potential का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट यूज केस है। देखो हम स्टार्ट करेंगे हमारी जो फोटो इलेक्ट्रिक इक्वेशन क्या, energy of photon is equal to work function plus K max. अब देखो काइनेटिक एनर्जी की जो मैक्सिमम वैल्यू होती है उसको हम क्या लिखते हैं, वही होता है हमारे पास ई टाइम्स we not, जो हमारा stopping potential है। और यहाँ से आप फाई को दूसरी तरफ ले जाओ। अच्छा, इस एनर्जी को मैं क्या लिख सकता हूँ, इसको मैं लिख सकता हूँ H nu minus phi, phi को हम दूसरी तरफ ले आए तो इसकी वैल्यू इस तरीके से आ जाती है। अब देखो यहाँ पे stopping potential को मैं लिख दूंगा V naught will be equal to H nu upon E minus phi upon E. अब किसी भी मेटल को पकड़ लो आप, किसी भी मेटल के लिए वर्क फंक्शन कांस्टेंट होता है, ई की वैल्यू सभी के लिए कांस्टेंट है, एच की वैल्यू सभी के लिए कांस्टेंट है। हम अलग अलग फ्रीक्वेंसी की लाइट डालेंगे और हमारे पास stopping potential की अलग अलग वैल्यूज़ आती जाएंगी, ठीक है। उसको हम मेजर करते हैं और इसका यूज़ क्या है, देखो ये इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये एक्सपेरिमेंटली किया जा सकता है और इससे हमारे पास जो ग्राफ प्लॉट होगा देखो वो कैसा आता है। इसको आप कंपेयर करो, this is equal to Y is equal to M X minus C, है ना, इस तरीके से आ रहा है। तो हमारे पास एक्स एक्सिस पे होता है न्यू, यहाँ होता है हमारे पास we not जो stopping potential है, और इसमें देखो न्यू की वैल्यू आप ज़ीरो रख दोगे तो वाई पे हमारे पास नेगेटिव कुछ इंटरसेप्ट आ रहा है, तो इसका जो ग्राफ होता है वो कुछ इस तरीके का हमें देखने को मिलेगा, ऐसे यहाँ से इस तरीके से स्टार्ट होगा। और आप कोई सा भी मेटल ले लो, इसके जो स्लोप की वैल्यू है, स्लोप की वैल्यू कितनी है, slope is equal to H upon E is equal to same for all metals. तो आपको कुछ इस तरीके की वैल्यू मिलेगी। जैसे ये है मेरे पास मेटल वन, तो आपको अगर दूसरी कोई मेटल का ग्राफ बनेगा तो वो कुछ इस तरीके से बनेगा, ये हो जाएगा हमारे पास एम टू ऐसे, ठीक है। तो यहाँ पर दोनों का ही जो हमारा स्लोप होगा वो सेम आना चाहिए, इस तरीके से दोनों का स्लोप सेम स्लोप। और आप इस तरीके से अलग अलग ग्राफ को प्लॉट करोगे उससे आपको स्लोप की वैल्यू मिल जाएगी और स्लोप की जो भी वैल्यू आ जाएगी उससे आप h की वैल्यू पता कर सकते हो, है ना। H by E में h को आप इस तरीके से कैलकुलेट कर सकते हो, इसीलिए ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, एग्जाम में इसको पूछा जा सकता है h की वैल्यू कैसे कैलकुलेट की जाए। तो भाई ये एक तरीका हमारे पास आ चुका है। क्या आप इन दोनों मेटल के बारे में बता सकते हो, इन दोनों मेटल में क्या अलग बात है? तो देखो इनमें जो वाई इंटरसेप्ट है वो क्या चीज़ को दर्शाता है, वो उसके वर्क फंक्शन को दर्शाता है। इसमें मेटल वन के लिए वाई इंटरसेप्ट का मैग्नीट्यूड कम है, मेटल टू के लिए वाई इंटरसेप्ट का ज़्यादा हमें देखने को मिल रहा है मैग्नीट्यूड। तो मैं लिख सकता हूँ यहाँ पर phi two is more than phi one. Phi क्या होता है, वर्क फंक्शन। ऐसा हम इस ग्राफ में देख करके एनालाइज कर सकते हैं, इस पे बेस पे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। The work function of a surface of a photosensitive material is 6.2 electron volt. The wavelength of incident radiation for which the stopping potential is 5 volt lies in which region? तो ये बहुत ही अच्छा सवाल है। देखो हमें वर्क फंक्शन की वैल्यू दी हुई है और हमें पाँच वोल्ट का stopping potential चाहिए। तो देखो हमारे पास जो इक्वेशन होती है क्या होती है, photo electric equation, E is equal to five plus K max. अच्छा, stopping potential से मुझे क्या पता चलता है? stopping potential यानी कि E V naught will be equal to K max. तो मेरे पास यहाँ से के मैक्स की वैल्यू आ जाती है ई इंटू we not की वैल्यू कितनी है, फाइव वोल्ट, तो ये जाता है हमारे पास फाइव इलेक्ट्रॉन वोल्ट इस तरीके से। तो यहाँ से ई की वैल्यू आ जाती है, वर्क फंक्शन दिया था six point two electron volt, kinetic energy maximum आ गई यहाँ से फाइव इलेक्ट्रॉन वोल्ट, तो इसकी टोटल वैल्यू आ जाती है हमारे पास इलेवन पॉइंट टू इलेक्ट्रॉन वोल्ट। अब सवाल ये है कि ये जो एनर्जी है वो इंसिडेंट रेडिएशन की है, तो वो रेडिएशन अगर इतनी एनर्जी रखता है तो इनमें से किस रीजन में होगा। अब ये अलग ही ई एम वेव स्पेक्ट्रम का सवाल बन चुका है। वीडियो को पॉज करो, क्वेश्चन को सॉल्व करो। इसका करेक्ट आंसर है यूवी। तो कैसे आया? देखो हमारे पास इतनी एनर्जी है, अब या तो आप याद रख सकते हो कि हमारे पास अलग-अलग स्पेक्ट्रम की एनर्जी लेवल्स कहाँ से कहाँ तक होते हैं, नहीं पता आपको तो वेवलेंथ की टर्म्स में इसको लाना है तो कैसे ला सकते हो। देखो एनर्जी को ही हम लिख सकते हैं one two four zero zero upon कितनी हमारे पास जो वेवलेंथ होगी, ये एंगस्ट्रॉन्ग में होता है, ये भी इलेक्ट्रॉन वोल्ट में आ जाता है, ये हमारे पास एंगस्ट्रॉन्ग में रहेगी वैल्यू। तो इस तरीके से यहाँ ईवी से ईवी हमारे पास कट जाता है, वेवलेंथ की जो वैल्यू आ जाती है, wavelength will be approximately equal to one two four zero zero divided by eleven point two angstrom, इतनी हमारे पास वैल्यू आने वाली है। और ये देखो इसको आप ट्वेल्व है, इसको भी आप ट्वेल्व मान लो, तो ये इस तरीके से कट जाएगा, हमारे पास इसकी वैल्यू अप्रॉक्सीमेटली आ जाती है वन ज़ीरो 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 एंगस्ट्रॉन्ग। अब ये किस रीजन में आ रही है, तो देखो ये कितनी आ गई हमारे पास हंड्रेड नैनोमीटर। हमारा विजिबल स्पेक्ट्रम कितना होता है, विजिबल होता है हमारे पास थ्री हंड्रेड से अप्रॉक्सीमेटली सेवन हंड्रेड नैनोमीटर तक जाता है, थ्री हंड्रेड से सेवन हंड्रेड एन एम तक। तो this is definitely not visible region. उससे छोटी वेवलेंथ आ रही है, इसका मतलब उससे हायर एनर्जी की होगी, तो बेसिकली इंफ्रारेड भी नहीं है। अब अल्ट्रावायलेट भी हो सकती है, एक्सरे भी हो सकती है। वैसे एक्सरेज भी देखा जाए तो वायलेट के ऊपर ही होता है, तो अल्ट्रावायलेट ही होती है उसकी एनर्जी भी। पर इनमें से देख लेते हैं, देखो एक्सरे की जो हमारे पास वेवलेंथ होती है, एक्सरे की हमारे पास जो वेवलेंथ होती है वो होती है अप्रॉक्सीमेटली हंड्रेड से लेकर के पॉइंट वन एंगस्ट्रॉन्ग की, और हमारे पास जो आई है वो आई है थाउजेंड एंगस्ट्रॉन्ग, तो this will be हमारे पास अल्ट्रावायलेट एक्सरे भी हमारे पास नहीं हो सकती, ये भी नहीं हो सकती, तो ये भी नहीं हो सकती। A is our correct answer. When a metallic surface is illuminated with radiation of wavelength lambda, the stopping potential is V. If the same surface is illuminated with radiation of wavelength 2 lambda, the stopping potential is V by 4. The threshold wavelength of the metallic surface is. बहुत ही स्ट्रेट फॉरवर्ड सवाल है, आपको बस इक्वेशन लिखनी है, क्या है, E is equal to phi plus K max. अब देखो एनर्जी को हम क्या लिखते हैं, एच सी अपॉन लेमडा होती है हमारे पास।
Is equal to phi क्या होता है हमारे पास, H C upon lambda threshold की वैल्यू होती है, है ना। थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी वेवलेंथ यही हमें कैलकुलेट भी करनी है। प्लस हमारे पास काइनेटिक एनर्जी कितनी होती है, वो होती है E times stopping potential V naught. इस तरीके से यही इक्वेशन दो बार लिखोगे आपको आपका जवाब मिल जाएगा। वीडियो को पॉज करो, क्वेश्चन को सॉल्व करो। इसका करेक्ट आंसर है डी। सॉल्व करते हैं। देखो ये हमारे पास पहली इक्वेशन है। दूसरी चीज़ समझो, अगर हमारे पास वेवलेंथ को डबल किया है इसका मतलब एनर्जी कम हो जाएगी, फ्रीक्वेंसी हाफ की होगी, एनर्जी कम हो जाएगी फोटोन की तो हमारे पास काइनेटिक एनर्जी मैक्सिमम कम आएगी, काइनेटिक एनर्जी मैक्सिमम कम आएगी तो हमारे पास stopping potential भी कम होगा। तो पहले देखो वी नॉट था तो अब वी नॉट बाई फोर उसकी वैल्यू आती है। ये तो हमने फील कर लिया इस सवाल को, अब इसको सॉल्व कर लेते हैं। तो दूसरी बार मैं जो इक्वेशन लिखूंगा वो क्या आएगा, H C upon two lambda is equal to, work function में तो कोई चेंज नहीं होता, उसकी वैल्यू कितनी रहेगी, वो आ जाएगा H C upon lambda T H plus E times V naught की जगह अब हो गया हमारे पास वी नॉट अपॉन फोर। ये हमारी इक्वेशन नंबर टू है। हमें क्या पता करना है, हमें ई वी ये इन दोनों को कैंसिल आउट नहीं करना है। हम क्या करेंगे, टू को मल्टीप्लाई कर देंगे फोर से और उसमें से वन को सब्ट्रैक्ट कर देंगे। टू को मल्टीप्लाई कर देंगे फोर से और वन को सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो ये वाली टर्म अपने आप कैंसिल आउट हो जाएगी। हमारे पास लेफ्ट हैंड साइड में आ जाएगा two H C upon lambda minus H C upon lambda will be equal to, ये दोनों तो कैंसिल आउट हो जाएंगे, ये था four H C upon T H, तो ये हो जाता है three H C upon lambda T H, है ना। यहाँ पे फोर होगा, ये वन होगा, माइनस करोगे ये आ जाएगा। यहाँ से हमारे पास वैल्यू आ जाती है H C upon lambda is equal to three H C upon lambda T H. यहाँ से एच सी से एच सी कट जाएगा, लेमडा थ्रेशोल्ड की वैल्यू आ जाएगी थ्री टाइम्स वेवलेंथ के बराबर। D is our correct answer. The stopping potential for photoelectrons emitted from a surface illuminated by light of wavelength इतना is point four two volt. तो देखो यहाँ पे फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट की सबसे पहले तो इक्वेशन लिख दो, energy of photon is equal to work function plus kinetic energy maximum. देखो अब यहाँ पर हमें कुछ चीज़ें लिख लेनी है कि एनर्जी ऑफ फोटोन कितनी होती है, वो होती है एच सी अपॉन वेवलेंथ जो हमें दी हुई है। वर्क फंक्शन क्या होता है, थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी की टर्म्स में अगर बात करें, मिनिमम फ्रीक्वेंसी जिस पे इलेक्ट्रॉन जस्ट इजेक्ट हो जाए तो वो होती है हमारी एच इंटू फ्रीक्वेंसी थ्रेशोल्ड, इस तरीके से आ जाएगी। साथ में के मैक्स क्या होता है हमारे पास, वो होता है ई टाइम्स वी नॉट, जहाँ पे वी नॉट होता है हमारे पास stopping potential. तो यही इक्वेशन हमारे पास आ चुकी है। सारी वैल्यूज रखो, वीडियो को पॉज करो, क्वेश्चन को सॉल्व करो।
इसका करेक्ट आंसर है थर्टी फाइव। सॉल्व करना शुरू करते हैं। तो देखो हमें बस यहाँ पर अब वैल्यूज़ रखनी है और वैल्यू देख करके मुझे पता चल रहा है एच की वैल्यू के न्यूमेरिकली करीब है, टेन रेज़ टू पावर का अंतर है। तो यहाँ पर मैं एच को दोनों से इस तरफ लेके आता हूँ। देखो मुझे वैल्यू क्या मिलती है, यहाँ पे मुझे मिलता है C upon lambda is equal to nu threshold plus E V naught upon H. Values रखेंगे तो फ्रीक्वेंसी थ्रेशोल्ड जो हमें चाहिए उसकी वैल्यू आ जाती है सी अपॉन लेमडा यानी कि three into ten raise to power eight divided by wavelength की वैल्यू कितनी है six six three zero into ten raise to power minus ten metre था ये बेसिकली। तो यह तीन डॉट मैं इधर ले लूँगा, ये आ जाएगा six point six three into ten raise to power minus seven और माइनस अब ये वाला E V naught upon H इस तरफ आ जाएगा। ई की वैल्यू कितनी होती है one point six into ten raise to power minus nineteen. V naught की वैल्यू हमारे पास कितनी होती है पॉइंट फोर टू दी हुई है डिवाइडेड बाई एच की वैल्यू होती है six point six three into ten raise to power minus thirty four. यहाँ से बहुत ही सिंपल हो जाएगी हमारी कैलकुलेशन। देखो ऊपर क्या आ रहा है हमारे पास थ्री, हाँ three into ten raise to power eight eight sixteen ये हो जाता है फिफ्टीन डिवाइडेड बाई नीचे सिक्स पॉइंट सिक्स थ्री दोनों में कॉमन है, माइनस हमारे पास यहाँ इन दोनों को आप मल्टीप्लाई करोगे तो ये वैल्यू आ जाती है हमारे पास पॉइंट सिक्स सेवन टू और अगेन हमारे पास ये वाली चीज़ ऊपर जाएगी तो थर्टी फोर माइनस नाइनटीन हो जाता है, फिर से फिफ्टीन बचेगा हमारे पास टेन रेज टू पावर फिफ्टीन इस तरीके से आ जाएगा। अब यहाँ पर हमें बस कैलकुलेशन करनी है, ये तो three minus point six seven two हो जाता है टू पॉइंट, इसकी वैल्यू हो जाएगी three two eight into ten raise to power fifteen है, डिनोमिनेटर में six point six three into ten raise to power fifteen, this is equal to x into ten raise to power thirteen, ऐसा हमसे बोला गया है। ठीक है, तो यहाँ से आप फिर से देखोगे ten raise to power thirteen से ये फिर कट जाएगा, हमारे पास सिर्फ हंड्रेड बचेगा। इसकी वैल्यू आ जाती है x is equal to two thirty two point eight divided by six point six three. अब इसको आप अप्रॉक्सीमेट करोगे तो ये वाली वैल्यू आती है थर्टी फाइव पॉइंट वन वन, यानी कि x is equal to thirty five हमारा करेक्ट आंसर बन जाता है। इस तरीके की कैलकुलेशंस थोड़ी यहाँ पे मुश्किल हो गई हैं, लेकिन कॉन्सेप्ट बहुत ही ईजी था। ये जो छोटा सा वीडियो आपने देखा एक्चुअली एक छोटा सा पार्ट है एक छोटे से प्यारे से क्रैश कोर्स का, जिसमें हमने इलेवंथ और ट्वेल्थ की पूरी की पूरी थ्योरी और बहुत सारे कंसेप्चुअल क्वेश्चंस, बहुत सारे इंपॉर्टेंट प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चंस, सब कुछ कवर कर लिया गया है। चालीस वीडियो है जेईई मेन के, चालीस वीडियो है जेईई एडवांस के, सब कुछ आपको मिल जाता है जेईई मंथ में। Link is in the description, उसको ज़रूर चेकआउट करो। साथ में कलरफुल हैंडमेड पीडीएफ जो बहुत अच्छी रहेंगे आपको रिवीजन के लिए, लास्ट मिनट रिवीजन के लिए। सारे के सारे नोट्स एब्सोल्युटली फ्री हैं। जी हाँ, कोई भी उसके लिए आपको पेमेंट करने की जरूरत नहीं है। Link is in the description, colourful handmade notes हैं, डाउनलोड करो। और मेरे व्लॉगिंग चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि मैं जा रहा हूँ एक पैन इंडिया रोड ट्रिप पे व्लॉग बनाऊंगा। Link is in the description. Please हम मिलेंगे अब कोर्स में या फिर व्लॉग में, that you decide. Bye bye, see you tomorrow.